और बिहार के सभी मीडिया भाइयों से मैं विनम्र निवेदन करता हूं, आज तक Prem raj Chauhan ने किसी के सामने मदद की भीख नहीं मांगी है, लेकिन आप लोगों के सामने हाथ जोड़ता हूं, अगर हो सके तो आप कुर्साकांटा प्रखंड के डुमरिया पंचायत में वार्ड नंबर 13 में आए और इस बच्ची के लिए इंसाफ के लिए लड़ें। आपने आरती छोटू के लिए बहुत लड़ा, बहुत प्यार के लिए लड़ा, लेकिन कम से कम हमारे समाज में ऐसे घटना हो रही है, इसको रोकने के लिए देखते हैं आपके पास कितना क्षमता है और आपके माइक और मोबाइल में कितनी पावर है और इसके लिए आप कितना लड़ सकते हैं। बार कहता हूं, अगर आप नहीं जागोगे, अपने लिए नहीं लड़ोगे तो मरोगे, लोग आएंगे मार के जाएंगे, दरिंदे आएंगे, ऐसे बहू बेटियों की इज्जत लूट के जाएंगे। आप हाथ में चूड़ी पहने बैठ के देखते रहे। जय हिंद, मैं हूं Prem raj Chauhan और आप देख रहे हैं Desh Tak News. लेकिन आज ये न्यूज़ बनाते हुए अपने आप में इतना शर्म आ रहा है और अपने आप पे इतना क्रोध आ रहा है कि जिसको हम जाहिर नहीं कर सकते हैं। आप मेरे हाथों में एक माइक देख रहे होंगे, कहीं ना कहीं अगर आज मेरा ये सिद्धांत नहीं होता तो इन हाथों में तलवार होते और कहीं ना कहीं ऐसे दुष्कर्मियों का इन हाथों में गर्दन लटक रहा होता। ये मेरा अंतरात्मा गवाही देता है, क्योंकि आप देख सकते हैं एक बच्ची मेरे बगल में बैठी है। बता दूं, इसके साथ जो सा, उनको जो भी कहा जाए, दरिंदा कहा जाए, जानवर कहा जाए, वहशी कहा जाए या एक बलात्कारी कहा जाए, वो कम है, क्योंकि उनके लिए सिर्फ मौत का ही एक सज़ा काफ़ी होता है। जो इस 15 साल की बच्ची के साथ 5 लोगों ने दरिंदगी भरी काम किया है और बलात्कार को अंजाम दिया है। बता सकते हैं, आप सोच सकते हैं। और इस वक्त इनकी माँ बगल में बैठी है और उनका पीड़ा का अंदाज़ा कीजिए कि एक बच्ची, अ, जो 5 जानवरों का शिकार की गई है, उसकी माँ एक साथ में बैठी है और उधर एक भगवे के रंग में बंडी पे पहने बैठे एक भाई बैठे हैं, जिन्हें कहीं, कहीं ना कहीं हिंदू का आतंकवादी कहा जाता है। और बता दूं, ये बिहार में कहा जाता है, लेकिन आज वो रक्षक बने बैठे हैं इंसाफ दिलाने के लिए। जहां पूरा समाज सोया हुआ है, नामर्दगी भरे चूड़ी पहन के, वहीं ये लोग आज इसको इंसाफ दिलाने के लिए कहीं ना कहीं आ गए हैं। बता दूं, 17 जनवरी की रात 8 बजे इस बच्ची के साथ 5 मुस्लिम लड़कों ने, देखिए धर्म लेना यहाँ नाम वाजिब और लाजमी है, इसका पहलू भी बताऊंगा। लोग कहेंगे धर्मवादी या जातिवादी, लेकिन नहीं, देखिए अगर आतंकवाद मुस्लिम है तो वो आतंकवादी मुस्लिम ही कहलाएगा, अगर आतंकवादी हिंदू है तो हिंदू ही कहलाएगा, वो आतंकवाद ही कहलाएगा। अगर इनके साथ दुर्व्यवहार करने वाले मुस्लिम युवक थे तो उन्हें मुस्लिम कहना कोई गलत नहीं है। ऐसा नहीं कह रहा कि पूरे मुस्लिम समुदाय गलत है या मुस्लिम में सभी लोग ऐसे हैं, लेकिन नहीं, कुछ लोगों के कारण पूरे समाज को बदनाम किया जाता है। लेकिन एक बात भी है कि उसी लोग को बचाने के लिए फिर समुदाय आगे आ जाता है। अगर ऐसा नहीं होता तो इसके साथ किए गए दुर्व्यवहार का अभी तक कहीं ना कहीं जो दोषी थे उनको सामने लाया जाता, लेकिन अभी तक नहीं लाया गया। इस बच्ची के साथ इतना घिनौना काम हुआ है कि क्या कहें। बाद में जब 17 तारीख को इसके साथ एक गलत दुर्व्यवहार किया गया, उसके बाद डरा धमका के इनके परिवार वालों को रखा गया, जो 4 दिन तक कानून के शरण में नहीं गए, इसलिए डराया गया कि कहीं बच्ची का शादी विवाह ना हो। अलग-अलग इमोशनली ब्लैकमेल करके इन लोगों को रोक लिया गया। लेकिन जब मामला कहीं ना कहीं समाज में फैला और जागरूक हुए लोग, फिर बजरंग दल आगे आए और इन्होंने लड़की को ले जाके, उसके गार्जियन को ले जाके थाने में केस करवाया, फिर महिला थाना जाके केस करवाया है। अभी तक तो केस हुआ है, लेकिन कार्रवाई शुरू नहीं हुई है। लेकिन बता दूं, ये हमारे देश, हमारे राज्य में आए दिन ये घटना होती रहती है, किसी का मर्डर हो गया, किसी का बलात्कार, लेकिन ज़्यादातर अगर देखें तो विशेष समुदाय के लोग द्वारा ही किया जाता है। यह अशिक्षा को दर्शाता है कि जब लोगों में अशिक्षा और राक्षसपना घुस जाता है तो सोचिए वह इंसान दरिंदगी भरा हरकत करने में घबराता नहीं है। आप सोच सकते होंगे इस बात को सुन के ही कि आपके अंदर कितना ज़्यादा क्रोध आता होगा कि ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए। मेरा तो एक ही ओपिनियन है, मैंने पहले भी कहा अगर इस हाथ में माइक नहीं होता तो कहीं ना कहीं तलवार से उनके गर्दन को अलग कर देना यह हमारा प्रथम कर्तव्य होना चाहिए कि दोबारा कभी किसी माँ बहन बेटियों पर ऐसे दरिंदे जो नज़र डालते हैं उनका सर धड़ से अलग होना ही चाहिए। ये लोग सहमे, मैं इस बच्ची से कुछ नहीं पूछूंगा, मेरे अंदर इतना क्षमता नहीं है और वैसे बहसियों के लिए बस मेरे पास एक ही बात है कि ऐसे लोगों को बीच चौराहे पे खड़ा करके गोली से छन्नी कर दें या जला दें या काट दें, उससे छोटा या बड़ा सजा कुछ नहीं हो सकता। और बिहार के सभी मीडिया भाइयों से मैं विनम्र निवेदन करता हूं, आज तक प्रेमराज चौहान ने किसी के सामने मदद की भीख नहीं मांगी है, लेकिन आप लोगों के सामने हाथ जोड़ता हूं, अगर हो सके तो आप कुर्साकांटा प्रखंड के डुमरिया पंचायत में वार्ड नंबर 13 में आए और इस बच्ची के लिए इंसाफ के लिए लड़ें। आपने आरती छोटू के लिए बहुत लड़ा, बहुत प्यार के लिए लड़ा, लेकिन कम से कम हमारे समाज में ऐसे घटना हो रही है, इसको रोकने के लिए देखते हैं आपके पास कितना क्षमता है और आपके माइक और मोबाइल में कितनी पावर है और इसके लिए आप कितना लड़ सकते हैं। बस आप लोगों से यही अनुरोध है। इनकी माँ बैठी हैं, हम इनसे बस कुछ पूछेंगे, बच्ची से मेरा कुछ पूछना दायित्व नहीं है। मैंने बस आपको इतना बता दिया कि इतनी बड़ी जो घटना को अंजाम दिया गया इसका परिणाम क्या है आप लोगों के हाथ में कि पब्लिक अगर नहीं जागेगी तो मैं हर बार कहता हूं, अगर आप नहीं जागोगे, अपने लिए नहीं लड़ोगे तो मरोगे, लोग आएंगे मार के जाएंगे, दरिंदे आएंगे, ऐसे बहू बेटियों की इज्जत लूट के जाएंगे, आप हाथ में चूड़ी पहने बैठ के देखते रहेंगे। माता जी हम उनसे बात करते हैं। अच्छा, घटना क्या हुआ था माता जी उस दिन बताइए।
उस दिन घटना यही हुआ था, बेटी जा जा रहा था वहाँ था भोज खाने के लिए। भोज खा कर आ रहा था, सब लोग वहाँ पर पांच लोग धरा इसको, अथी हाथ गोड़ पकड़ा, बस इसको उठा के लेकर गया बाद में। बाद।
अब बताइए, पांच दरिंदे जहां एक छोटी बच्ची को अगर ले जाएंगे, 15 साल उम्र है इसका, आप समझ सकते हैं पांच दरिंदे बहसी अगर इसके साथ दुष्कर्म करते हैं तो वो किस हद तक गुजर सकते हैं और ये बच्चा उस वक्त किस पीड़ा में होगा, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन अभी भी वो मौत से घूम रहे हैं। और मैं बता दूं, मुसलमान लड़के थे, वैसे तो इस्लाम में कहा गया है कि पराई औरत को भी देखना ये कहीं ना कहीं हराम है और ऐसे लोगों को तो बहुत इस्लामिक कंट्री में जिंदा जला काट दिया जाता है, टांग दिया जाता है। लेकिन अगर यहाँ सच्चे इस्लामिक होते लोग तो आज तक उन लोगों को भी टांग दिया गया होता। लेकिन उसी समाज में ऐसे लोग रहते हैं जो उनको संरक्षण देते हैं और उनको बचाने का काम करते हैं। कमेंट में भी बात आ सकता है कि प्रेम भाई भी मुस्लिम विरोधी बात कर रहा है। प्रेम भाई मुस्लिम विरोधी बात नहीं करता है। जो समाज के विरुद्ध है, जो इंसानियत को नहीं समझता है, जो मानवता के खिलाफ है, प्रेम उसके खिलाफ है, वो हिंदू रहे, मुस्लिम रहे, कोई रहे, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आपको बुरा लग रहा है तो लगे, क्योंकि अगर गलत इसके साथ मुस्लिम करेंगे तो मैं खुल के बोलूँगा, अगर हिंदू करेंगे तो खुल के बोलूँगा। लेकिन ये भी कहूँगा, अगर सच्चे इस्लामिक आदमी होते तो आज तक उसकी गर्दन लटक रही होती किसी छत से या तो किसी पेड़ से। लेकिन जो लोग बचा रहे हैं ऐसे लोग, ऐसे दरिंदे को कहीं ना कहीं वो भी उतने ही बड़े जालिम और दरिंदे हैं, उनको भी टांगना ये हमारा नहीं संविधान का अधिकार है। अगर नहीं होता है तो एक इंसान के मौलिक अधिकार का आना और एक बच्ची के साथ इतना बड़ा अपराध करना, जघन्य अपराध जिसको मैं बोलूँ, वो भी कम है। इसके आगे मेरे पास कोई ना जवाब हो रहा है ना सवाल। मैं बस आप लोगों से इतना विनती करना चाहता हूँ कि आप लोग आए इस प्लॉट पे और इस न्यूज़ को पूरे दुनिया को दिखाएं और इसके लिए लड़ें ताकि इंसाफ मिले और दोबारा ऐसी दरिंदगी भरी काम कोई करना ना चाहे। भाई साहब हैं हमारे साथ, बजरंग दल के हैं, इनसे बात करते हैं कि इन्होंने अभी तक अ, क्या किया है इस कार्रवाई पर। आप लोगों का क्या क- कड़ा रुख रहा है इस जो घटना हुआ है?
देखिए, कड़ा रुख यही रहा है कि सबसे पहले तो इन लोगों का जाकर के थाना में आवेदन दिलवाए हैं। ये लोग डरा हुआ था और ये लोग आगे भी नहीं बढ़ रहा था आवेदन देने के लिए, तो हम लोगों ने अपने कार्यकर्ता के सहयोग से जाकर के इनका आवेदन थाना में पहले दिलवाया है और आगे इनके लिए जो है जो भी इनका अंतिम तक व्यवस्था होगा केस लड़ने का, जो भी सुविधा दिया जाएगा, हम लोगों ने बजरंग दल की ओर से इनका जो है पूरा जिम्मा उठा लिया है।
अच्छा, लड़का का क्या नाम था?
उस लड़का का नाम जो आरोपी है,
जो मुख्य आरोपी है, मतलब पांचों तो मुख्य है, लेकिन एक का पहचान अभी तक हो पाया है,
एक रमजान अंसारी नाम करके जो लड़का है, उनका जो है लड़की पहचान रही है। जैसे लड़की का कहना हुआ कि जो मेरे साथ जो बलात्कार कर रहा था तो उसका मुंह से मास्क हम छीने, मुंह से मास्क जब खुल गया तो हम उसका चेहरा को पहचान लिए, उनको हम पहचान रहे, गांव का ही रमजान है अंसारी है।
क्योंकि सुनने में आया कि गांव के चारों तरफ मुस्लिम लोग का संख्या ज्यादा है।
जी हाँ, वहाँ पे जो है हिंदू अल्पसंख्यक है उस जगह पे। देश में तो अल्पसंख्यक के नाम पे जो है ढिंढोरा पीटा जा रहा है कि मुसलमान अल्प, अल्प, अल्पसंख्यक है, लेकिन यह बिल्कुल गलत बात है। मुसलमान अल्पसंख्यक नहीं है। अगर दस, दस घर भी जहाँ पे है वहाँ बहुसंख्यक संख्यक है। और इन लोगों का जहाँ पे घर है डुब्बा टोला में वार्ड नंबर 13 में, वहाँ पे जो हिंदू लोग हैं वहाँ अल्पसंख्यक है, चारों तरफ से मुसलमान।
उसके पिताजी का क्या नाम है आरोपी का?
आरोपी का पिताजी का नाम तो हमें नहीं पता है, लेकिन इन लोगों को पता होगा।
पता है आरोपी का पिता का नाम?
आवेदन में, आवेदन में दिया गया है, आरोपी के जो पिताजी है उनका नाम आवेदन में दिया गया है।
देखिए, आप लोगों से विनती है सभी मीडिया वाले भाई, अगर आप लोगों ने इतना प्यार अमर कर दिया छोटू आरती का, कम से कम ऐसे भी मुद्दे को उठाएं ना तो चूड़ियां पहन के घर में बैठ जाएं। प्रेमराज चौहान बस इतना ही कहेगा और इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना। बस प्रशासन से और जुडिशरी से ही कहना है, ऐसे लोग को पकड़ के सीधा टांग देना चाहिए ताकि दोबारा पैदा ना हो ऐसे लोग, दोबारा कि किसी भी लड़की को आंख उठा कर देखे और उसके साथ गलत करने की कोशिश करे। जय हिंद।